नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। कर्नाटक के पूर्व cm येदियुरप्पा की फैमिली से एक चौंका देने वाली खबर आ रही है। उनकी नातिन जो कि एक डॉक्टर है, उसने सुसाइड कर लिया है। बैंगलोर के एक बड़े हॉस्पिटल में वो डॉक्टर है और वहीं के फेलो डॉक्टर के साथ दो साल पहले ही इनकी शादी हुई थी और छह महीने पहले ही इन्हें बच्चा हुआ। जहां फैमिली में खुशहाली आई थी, वहीं येदियुरप्पा की नातिन ने सुसाइड कर लिया। बैंगलोर के माउंट कैरमल कॉलेज के पास एक पॉश अपार्टमेंट में वो अपने रूम में फांसी के फंदे पर लटकी हुई मिली। soundarya इनका नाम है, जो अपनी अर्ली थर्टीज में थी। आज सुबह की ही ये बात है, soundarya को जब इस हालत में फैमिली वालों ने देखा तो उन्होंने तुरंत soundarya को गवर्नमेंट हॉस्पिटल पहुंचाया, जहां पर उन्हें डेड डिक्लेयर कर दिया। soundarya के सुसाइड की खबर सोशल मीडिया पर तेज़ी से फैल गई, जिसके बाद सभी लोगों ने आंकना शुरू कर दिया कि आखिर ये सुसाइड का क्या कारण है, क्या पति पत्नी के बीच कोई झगड़ा है या फिर कुछ और बात है, क्यों सुसाइड करना पड़ा। तो उसके बाद फैमिली की तरफ से एक बात सामने आई है जिसमें कहा गया है कि येदियुरप्पा की नातिन soundarya जो है वो बच्चा होने के बाद जो एक डिप्रेशन का फेज़ आता है, जिसे पोस्टपार्टम डिप्रेशन कहा जाता है, उससे जूझ रही थी और इसी कारण इस डिप्रेशन में उन्होंने ये कदम उठाया है। हस्बैंड वाइफ में किसी तरह का झगड़ा नहीं है, हस्बैंड वाइफ को बहुत अच्छे से रखता था, दोनों की लाइफ अच्छी चल रही थी। डिप्रेशन में आकर ही soundarya ने ये कदम उठाया। पोस्टपार्टम डिप्रेशन के बारे में कई बार हमने बातें सुनी हैं, लेकिन पोस्टपार्टम डिप्रेशन के कारण कोई इस तरह का कदम उठा दे, ये वाकई में शॉकिंग है। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को hindi में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।